नमस्कार, न्यूस टाइम्स में सभी दर्शकों का स्वागत है, मैं हूँ आरिन गुपता, ये खबरों मागे बढ़ने से पहले एक नज़र डालते हैं आज कुनों के सामचार उपर जैक्ट परिक्षा प्रणाम पर आक्रोश 35,000 छात्रों को किया गया अनुत्रिन नाराश छात्रों ने किया जिला शिक्षा अधिक्चक कार्याले का घेराओ भालूबासा में कारोबारी के आवास पर फैरिंग मामले का उठभेदन तीन जीवित कार्टूस के साथ दो हमलावर पकड़ाए नशे के कारोबार को खिलाब सराइकेला पुलिस को सफलता 540 पुरिया ब्राउन शुगर के साथ मुस्लिम बस्ती के दो युवक गिरफ्तार और जुसलाई में सामुदाई भवन पर दबंबो ने जड़ा ताला पस्तिवासी पहुँचे धिला मुक्ताले अब खबरों को विस्तार से देखते हैं जारकन अकाडमिक काउंसिल द्वारा इस बर जारी परिक्षा परिनाम के बाद पूरी राजजवर में छात्रा अंदोलन पर उतराये हैं और हर तरफ जैक बोड की आलोचना की जा रही है दरसल बोड द्वारा जारी बारवी के नतीजों में लगभग 35,000 शात्र चात्राओं को अनुतिन कर दिया गया है इधर शहर में भी अनुतिन शात्रों का प्रदर्शन पिश्टे दो दिनों से जारी है मंगलवार कोनों ने जिला शिच्छा पदालीकारी की कारयाले का घिराव कर नारेबादी की जारखन एकैडमिक काउंसिल के परिच्छा परिणाम के खिलाफ राजी भर के लगभग 35,000 अनुतिन शात्र आंदुलित आपको पता दें कि वैश्विक महमारी कोरुना के कारण इस साल जैक द्वारा औसत मार्क देकर छात्रों का परिणाम जारी किया गया जिसमें करीब 35,000 छात्र फेल कर दिये गए हैं इधर फेल छात्रों ने जैक के नियमावली का विरोध शुग कर दिया है बीते शनिवार से ही लगातार फेल छात्र चरण बद आंदोलन चला रहे हैं इधर मंगलवार को छात्र जीला शिक्षा दिक्षक के कार्याले का घिराव करते हुए धरने पर बैट गए हलांकि जिलाशिक्षा दिक्षकने परिक्षा के परिणाम में अपनी भूमिका से इंकार करते हुए छात्रों को मनाने का प्रयास किया लेकिन आक्रोशित छात्रे टस से मस नहीं हुए चात्रनेता हेमन पाठक ने बताया कि जब तक फिल चात्रों को पूर्णत नहीं किया जाता उनका आंदोलन जारी रहेगा माठिझा कंट अच्छा कि जीड़ान शिच्च अधिक्च के कानलाई पर अखिल जार जात्रसंग के बैनर को ले क्लान बिसृडाले के अंतरगत आने वाले क्लान परमोंडब के अंतरगत आने के यह कि दिवीन बिवीन महां बिद्यालयों से चात्र क को पह्सुती हुई जिसमे भारी माथता में भोटाला और गलबड हुई है जो बच्चे 11 में पास किये हैं वैसे बच्चों को 12 में फेल कर दिया गया है आकिर हम यह जानना चाहते हैं कि आपका मार्किंग सिस्टम का आधार क्या है आपने किस आधार पे बारवी में छात्रों को फेल किया है जब कि वे छात्र ग्यारवी की परिक्षा में उत्तिरन हुए थे गत 21 जुलाई को भालुबासा लाइन नमबर 5 के रहने वाले इंडियन गैस कारोबारी राहूल गुपता के आवास पर फायरिंग करने के मामले में जिला पुलिस ने दो अपराद कर्मियों को गिरफतार करते हुए उनके पास से तीन जीवित कार्तूस भी बरामत किये हैं और उनसे पुछता जाड़ी है बीते 21 जुलाई को सिताराम डेरा थाना अंतरगत भालुबासा लाइन नमबर 5 स्थित कारोबारी राहूल गुपता के घर के बाहर खड़ी गाड़ी पर फायरिंग मामले का खुलासा करते हुए दो अपराद करीमे को गृफतार कर नाई खिरास पुलिस की गिरच में आया अपराद्यों के नाम विक्की सिंग और मनपीत पाल सिंग बताया जा रहा है पुलिस ने उनके पास से 7.65 mm का तीन जींद्या कार्थूस और एक खोका एक पिलिट दो मोबाइल एबम एक डॉंगल और घटना में प्रविक्त स्कूटी बरामत कर लिया है तो इस जूले को अम लोगों के जो सिकारा अपरा ताना अंदरिगत बालो बसा स्थित लाइन नमबर पांच वोड़ के रागल पिक्तार तो गर के सामें जो स्टार्टियों की उसमें रात में लगदोर में जो अग्यात अक्रादी दुआरा स्कूटी में आते ही उ इसमें शामिली दो विक्ति जो अपरादी है विक्ती सिंग उस अर्भण सी और मंत्री तॉल शी नमपरी भूलो इनको अग्लोग करतार की है और इस कांड में परयोग हम्लोगों का जो इस गठना सलसित प्राप इंदा घोली तीन अम लोगों के मिला है या तनाजी मिला है साराई किला पुलिस द्वारा नशे के कारो बार की खिलाब अभियान जारी है और उन्हें लगतार सफलता भी हासिल हो रही है इसी सिन्सिले में गुपत शूचना के आधार पर पुलिस पुलिस ने इम्तियाज खान और जहांगी आलम नामक युवकों को गिरफतार करते हुए उनके पास से 540 पुडिया ब्राउन शुगर बरामत किया है जिसका बाजार मूल ले लगभग 2,00,00 आका जा रहा है। सराइकला पुलिस का नशे के खिलाफ अभ्यान जारी है जहां एक बार फिर से आदितिपुर्थाना पुलिस को ब्राउन शुगर कारोबादियों का खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता जादा है कि सोंबार दिवा शक्स्ती के क्रम में पुलिस को देख का दो इवक भागने लगे। जिसे खजड़ कर पुलिस बरोदवारा धर दपोचा गया जिनके तलाशी लेने पर उनके पास से 540 पुडिया ब्राउन शुगर बरामत किया गया है जिसका वजन 56.3 ग् खिलाब पुलिस का भ्यान लगातार चारी है। प्रेमी युगल द्वारा व्यार चाने के मामले में जमशितपूर महिला थान अरणभू में तबदील हो गया और घंटो थाने में हंगामा, रोना पीटना और जगड़े का अलंब बना रहा। बाद में नाटी की अंदाज में प्रेमी शादी करने से इंकार करते हुए अभी पूरे घटना करम का क्लाइमेक्स बदल गया और अचानक लड़के के परिजन वहां आधम के और शादी का विरोध शुरू कर दिया। अब पूलिस लाचार बेबस प्रेमी को नाई खीरासत में ले जाने की तैयारियां में जुट गई है। कहां दोनों के शादी रजाने की तैयारियां चल रहे थी कि अचानक पूरा घटना करम ही बदल गया। पढ़ा कि वे दोनों ने शादी कर घर बसानी की तैयारियां कर गए। अब तो कुछ की परता चलेगा। शुरू में तो मान गया तरहां पता निए प्रिच में से क्या हो गया कि इंकार कर रहा है। तो लड़के के पेरिंस आते हैं तब बात होगा। तो लड़का तो हाजत में हैं तो उसको निकालेंगे। स्वास्त मुंत्री बनना गुपता भले ही लोगों की खुशियों में अपनी व्यस्तिता के कारण शामिल नहीं हो पाते हैं पर दुख की घड़ी में बिना वक्त गवाए हाजिर होते हैं। बाग बेड़ा पंचायत के उपमुखिया सुनिल गुपता की माता जी के देहाफसान की खबर पाते ही वे उनके आवास पहुँचे और गहरा शोग प्रकट किया। स्वास्थ मंत्री बन्ना गुपता बाग बड़ा कॉलनी पंचायत के उपमुख्या सुनिल गुपता के आवास पहुचे आवास पहुचकर उपमुख्या सुनिल गुपता से उनकी मा के मुलूति के बारे में विस्तित रूप से अवगत हुए इस दोरान मंत्रि बन्ना गुप्ता ने सुनिल गुप्ता के माह के निधन पर गहरा शोग प्रकट करते हुए निकी आत्मा के शांती है तूप्राशना के इस दुख की घडी में उन्होंने सुनिल गुप्ता के परिजनों को हर सभो मदद करने का आश्वाशन बेदिया इस दोरान जिला पार्षत किशोर यादव, बर्ना गुपता फैंस क्लब के अतियक्ष अनिल सींग, जहा मोमो जम्षेतुरू प्रखंड अंतियक्ष भादूर किसको समेत अन्य लोग मौजूद थे विधित हो कि उप मुख्या सुनिल गुपता की सत्तर वर्षे मा, तिलेसरा देवी का निधन, विगत 27 जुलाई मंगलवार को मुंबस्ति टाटा मिमरियर अजपताल में इलाज के दोरान हो गया था विभिन राजनेतिक दलोग से बड़ी संख्या में युवाओं ने एक अपचारिक कारेक्रम के अंतरगत आजसु पाटी का दामन थाम लिया करांती सिंग और सूरेकान सिंग ने अपने समर्थकों के साथ आजसु पाटी की सदसेता ग्रहन की वरिष्ट आजसु नेता चंदरगुप्ट सिंग ने उनका स्वागत किया आजसु पाटी द्वारा मिलन समाहरों का आयजिन किया गया जहां पाटी के पूराने सदसु ने अपनी घर वापसी की पाटी के पूरी युवा नेता रहे करांती सिंग ने इस कारिक्रम के दोरान अपने समर्थकों के साथ दोबारा आजसु पाटी का दावा धमते वे घर वापसी की इस दोरान पार्टी के केंदरी कमिटी के नेता चंदरकुप सिंग ने सभी को पार्टी का पत्ता पहना कर स्वागत किया मौके पर घर कई दुसरी राजनीतिक तलों से बड़ी संख्या में युआ आसू पार्टी में शामिल हुए इस दोरान आसू नेता करांती सिंग ने कहा कि भले दो वर्षों के रिए दूसरे दलों में गए थे लेकिन उनके दिल में हमेशा से ही आसू पाटी के प्रती समर्पण की भावना रही में जो भी है जो भी है जो भी हम लोगों के बीच में जो भी जीला कमेटी है यहां के जो भी गलतिया इससे पहले हम से नहीं हो कि बागबेड़ा पंचायत के उप मुख्या सुनील गुपता की माता स्वरगय तिलेसरा देवी की याद में बिष्टुपुर स्थित स्वदेशी जागरण मंच के कार्याले के समक्ष रड़क के किनारे फलदार पौधो कर रोपन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में बागबेड़ा कॉलोनी पंचायत के उप मुख्या सुनील गुपता के माता स्वरगय तिलेसरा देवी की याद में बिष्टुपुर स्थित स्वदेशी जागरण मंच के कार्याले के सामने मुख्य सड़क के किनारे आम नीम कदम का चाली सहीत फलदार विप्च लगाए ग इस मौके पर धर्मेंद प्रसाद एवाब नीरोज सिंग ने सहीत रूप से लोगों को परियावरण से बचा हुदू फलदार विप्च अधिक साथिक लगाने के प्रति आवहन किया स्वास्त मंतरी और जमशितूर पर्ष्चिम के विधायक बन्ना गुप्ता के निर्देश पर कॉंगरेसियों ने मानगों में विशेश कैम का आयोजन किया जहां कैम के माध्यम से जरूरत मंद लाबोकों से विध्धा पेंशन, दिव्यांगता पेंशन, किसान क्रेडिट क आधार कार्ड और राशन कार्ट के लिए आवेदन लिए जानकारी देते हिए कॉंगरिस नेताओं ने बताया कि इस शीविर के आमाध्यम से 200 से ज्यादा जरूरत मंदों को सरकार द्वारा दिये जाने वारे स्युधाओं का लाब दिलाया जाएगा वैसे समाचार दिखे जाने तक लगबग 100 से ज़्यादा जरूरत मंदों ने कैंप में आवेदन जमा कर दिये थे बताया कि ये शीविर आगे भी लगाया जाएगे जो नागरिक जन दो अपिस में दूर है नहीं पहुच पा रहे है उसके लिए जगह सुनीत करके हम लों यहाँ पर आज जिर्दापिसी राशन काज और अधार काट के लिए यहाँ पर विजस्त के किसी नागरी को जो असुदा ना हो साथ ही वारंग शिती लिपी पर समाज के लोगों को जागरूप किया जाएगा आधिवाशी हो समाज द्वारा अगस्त को विश आधिवाशी दिवस के मौके पर उरेत रक्तदान शिविर का आयवजन किया जाएगा जहां 201 से ज्यादा रक्त्संग्रह का लक्ष रखा गया है इसके अलावा 9 अगस्त को वारंग शिती लिपी पर एक कारशाला का भी आयजन किया जाएगा इसमें समाज के लोगों को वारंग शिती लिपी के बारे में विस्तित जानकारी दी जाएगी अगस्त क्रांती में विस्त आदिवासी दिवस क्रांती दिवस के उसर पर आदिवासी हो समाज बागुन हातू के दौरा सबसे पहले विस्त आदिवासी दिवस के पूर में 8 अगस्त को महा रक्तदान सिवीर का आयजन इसी प्रांगन में किया जा रहा है जो कि प्रातर नौ बज़े से अपरान तीन बज़े तक चलेगा उसके बाद नौ अगस्त को विश्वाजदिवासी दिवफ्स के उसर पर हो समाज के लिपी वारंग चिती के बारे में तमाम समाज के लोगों को एकत्रित करके हमारे मेडम है शिक्षिका है जमुना बुद्रा उनके द्वारा वारंग चिती लिपी को विश्वतित रूप से समझाया जाएगा अब लेते हैं छोटा सा ब्रेक आप कहीं मज जाईएगा ब्रेक के बाद खबरों के दौर जारी रहेगा आप देखते रहें न्यूस टाइम्स कम लेते हैं अब्रेक कर दोटा है भ्रेक के लिगें आपकेम के लिच समस्वारा 위्लीकां को विटेखते हैं little कर दो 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 झाल झाल बवासीर से अब घबराना क्या चाहे किसी तरह का हो बवासीर चाहे खुनी हो या वादी मातर साथ दिनों में उपचार की पूरी गारंटी शमीन खान नवेदी बवासीर दो तरह का होता है एक खुनी होता एक बादी होता पूरे जाटकर से आते हैं, आप ये भी मालना कि पूरे आउन अबर इंडिया से काफिल गड़ा से लोग आते हैं फिर ड़किडी, ड़किडी में डोज नेयर जमजम देश के कोने कोने से आने वाले मरीज हो चुके हैं लाभानवित धातकिडी जमजम स्टोर के सामने 3161-2032 Indian Baking, Specialist in Cakes and Confectionary Items Online Booking Facility Specialist in all types of Patees, Cake, Cookie, Pizza, Burger, Hot Dog, Eggless Cake, Birthday Cake, Anniversary Cakes, Wedding Cakes, Free Rooms, Food Cakes, All Types of Biscuits, Marriage Anniversary Cakes and School Order Specials Please do visit with your friends and family www. supplicationaryITems.com उसरा क्णत्डर प्रापण गायत्री सिक्षा निकेतन CBSC Affiliated आपके बच्चों के सुनेहरे भविशे का दूसरा नाम गायत्री सिक्षा निकेतन सिक्षा के छेत्र में उत्क्रिस्ट प्रदर्शन के लिए रास्ट्री एवं राजित सरकार से सम्मानित विद्याल जहां होता है आपके बच्चों का सर्वांगिन विकास गायत्री सिक्षा निकेतन उच्चस्तरिय और आधूनिक उपकर्नों से लैस कंप्यूटर लैब, साइन्स लैब, आधूनिक क्लास्रूम्स गायत्री सिक्षा निकेतन निकेतन